हम अकसर अपने अभिभावकों की मूँ से सुनते हैं कि हमारे समय में पैसे के अभाव के कारिन पढ़ाई नहीं कर पाए और निच्छर रहे गए मन में एक खटक रह जाती है कि मैं अनपढ़ हूँ घर समाज में जो सम्मान मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाता है और ये खटक जीवन भर रह जाता है सिम्डेगा ठाकुर्टोली निवासी सिक्षक राज आनंत सिन्ना ने सिम्डेगा में एक नए बदलाओ की शुरुवात की है गाओ देहात की वो महिलाएं जो वर्षो पहले पैसे के अभाव में पढ़ाई नहीं कर पाई उनको पढ़ाने की बागडोर सिक्षक ने ली है सबसे पहले वो महिलाएं जो गाओ में सही अफ़काम करती हैं उनके जरूरी कागजात गाओ गाओ जाकर इकटा किया फिर ओनलाइन माध्यम से आडमिशन लिया और आडमिशन हो जाने के बाद अब सब को एक साथ बिठा के पढ़ा रहे हैं ये और कुछ नई प्रवर्ड सिक्षक का एक रूप है सिक्षक राज आनंद सिन्ना का कहना है कि अगर कोई अनपढ़ है तो उन्हें एक मौका मिलना चाहिए जिससे उन्हें समाच से साक्षर का दर्जा मिल सके बस इसी पहल में वो काम कर रहे हैं उन्होंने बताया कि अक्टुबर नवंबर में परिक्षा होंगी जिसमें लगभग 40-50 सहीया महिलाएं परिक्षा देंगी जिनकी अमर 45 वर्ष से ज़्यादा है उन सबों की परिक्षा की तयारी करवाने का जिम्मा सिक्षक ने लिया है सिक्षक उने पढ़ाने का कोई शिल्क नहीं लेते हैं सिक्षक ने बताया कि सभी सहीया महिलाओं को सरकार ने एक निश्चित समय में मैटरिक की पढ़ाई पूरी करने का निर्देश दिया है अगर ये सभी महिलाओं सिक्षक हो जाएंगी और इने मैटरिक के प्रमान पत्र मिल जाए तो इनके काम को और सम्मान मिलने लगेगा वो सभी लोग जो अनपढ़ है और जिने पढ़ने की इच्छा है उन सभी को सिक्षक राजा मंत्रित करते हैं कि वो आए और अपनी छूटी हुई पढ़ाई पूरी करें और घर समाज के लिए एक मिशाल बने मेरा नाम है गुलनाज खातुन मैं एक सहिया कार्श करती हूँ और सहिया का सुपरवजर सहिया साथी भी हूँ मेरा गाउं है बानो और मुझे पता चला एक बच्चा यहाँ पढ़ता है सर के हाँ कोचिंग में सुखदेव सिंग मैं हमें बताएं कि सर एडो मिसं ले रहा है बहुत मेहनत से आज हम लोग कह पहुछे हैं हम लोग कोशिस करते हैं कि सभी जो लिक रहा हैं मैट्रिक एक्जाम या इंटर सब पास हो जाएं और आगे हम लोग कुछ कदम बढ़ाएंगे, एहीं सोचके हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं, धन्यावाद. मेरा नाम है फिलिस्टा सोरें, मैं तमडा कलस्टर के सहिया साथी हूँ, और सहिया का काम करती हूँ, मैं मैट्रिक एक्जाम इसलिए लिख रही हूँ, कि मैट्रिक एक्जाम लिख कर मैं अपने जीवन में आगे बढ़ पाऊंगी, और अपने वस्चों के लिए एक तेरना का सुरोत बनूंगी, यहीं सोचकर मैं मैं मैट्रिक एक्जाम लिख कर मैं एक नई पहल है, महिलाओं से मिलने के बाद ऐसा दीखने को मिला कि पढ़ने की उच्छुकता थे, किसी कारणवस पढ़ाई अधूरी रह गई, घर की आर्थिक परिस्तिती खराब रही थी, और 10-20-30 साल पहले की बाद थी जब इन लोगों ने अपनी पढ़ाई अधूरी छोड़ दी, मिलने के बाद ऐस हैं, जो थोड़ा सी खाया जाता हूँ, वो सीखते हैं, और उसके बाद टेश्ट लिखते हैं, हर संडे को एक छोड़ा सा टेस्ट होता है, और वीक के किसी दिन में एक WhatsApp ग्रूप बना हुआ हैं लोगों का, WhatsApp ग्रूप में सबको मैंने आड कर रखा हैं, वहां पर मैं कि ये टॉपर से हैं, तो इनके अंदर एक पढ़ने का जजबा बढ़ने लगता है, और धीरे धीरे अब देखने को ऐसा मिल रहा है, मैं इतना विस्वास मुझे अपने अंदर इतना विस्वास हो गया, कि रिजर्ट तो आएगा, और अच्छा रिजर्ट जाएगा, मैं इ इसी जजबे के साथ एक हौप है, एक उमीद है कि एक अच्छा रिजर्ट आएगा, काम कर रहे हैं, महनत कर रहे हैं, और मेरे साथ सारी महील आएं, हमारी माता के उम्र के हैं, सारी लोग, अच्छा लगता है कि इनको कुछ सिखा रहे हैं, और ये सीख रहे हैं, और मुझे अपने राजिस जूड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले